चलिए अब आज की इस वाले वीडियो में हम बात करेंगे कि वो कौन-कौन से मतलब डायनेस्टी से संबंधित वन लाइनर बन सकते हैं। जैसे अगर कश्मीर के राजवंश की बात करें तो कल्हण की राजतरंगिणी जो कि हर्ष उसका संरक्षक था, जय सिंह भी संरक्षक था, इसकी रचना पूर्ण हुई थी जय सिंह के समय में। ये आठ तरंगों में लिखा गया था कल्हण की राजतरंगिणी। तो कश्मीर के राजवंश में पहला नाम जो आता है वो है दुर्लभवर्धन के द्वारा स्थापित कारकोट राजवंश के बारे में, और इस वंश का सबसे प्रतापी शासक था ललितादित्य मुक्तापीड। इसने यशोवर्मन पर विजय हासिल की थी जो कि कन्नौज का शासक था। चीन में दूत मंडल भेजा था, तिब्बत पर विजय हासिल की थी और मार्तंड सूर्य मंदिर का निर्माण कर किया था और इसकी राजधानी थी प्रवरपुर। तो ये सारी बातें आप जानिएगा। अगला देखिए उत्पल वंश के बारे में अगर हम बात करें तो उत्पल वंश जो है ये अवंती वर्मन ने स्थापित किया था और अवंती नगर नामक एक नगर की भी स्थापना किया था। इनका एक इंजीनियर था, वो सिंचाई के लिए उसने नहर का निर्माण किया था, तो इसका नाम था सूर्य। तो इससे भी क्वेश्चन कई बार पूछता है। इसी के बीच में एक है यशस्कर। कुछ समय के बाद यशस्कर नामक व्यक्ति बैठता है, तो वो यशस्कर वंश भी एक मान लो, और इसी में क्षेमगुप्त और दिद्दा का नाम आता है। तो दिद्दा जो थी पहली महिला शासिका मानी जाती है कश्मीर की, तो वो भी आप लोग जानिएगा। और कालांतर में उसी का कह सकते हैं भांजा संग्राम राज जो था उसने लोहार वंश की स्थापना किया। और एक क्वेश्चन जो बन सकता है वो है पंजाब के शाही वंश से। तो पंजाब के शाही वंश की राजधानी काबुल और उद्भांडपुर थी। इनके स्थापना का श्रेय जो है कल्लर को जाता है। इन्होंने बैल और अश्व प्रकार के सिक्के जारी किए थे, जिसको गदैया सिक्के भी हम लोग कहते हैं। अब देखिए बच्चों और क्या क्वेश्चन बनेगा। अब गुर्जर प्रतिहार से चलेंगे। देखिए गुर्जर प्रतिहार राजवंश की स्थापना संस्थापक कौन है? नागभट्ट प्रथम। और वास्तविक संस्थापक किसे कहते हैं? वत्सराज को। राजधानी कहाँ है? उज्जैन। बाद में कहाँ हो गई? कन्नौज में, नागभट्ट द्वितीय के समय में, ठीक है ना। इसका आदि पुरुष कौन है? हरिश्चंद्र। बाउक के जोधपुर लेख से यह सूचना मिलती है। लक्ष्मण, ये मिहिर भोज के ग्वालियर लेख में कहा गया कि ये लक्ष्मण जो कि राम के लिए प्रतिहारी थे, तो ये सौमित्र का वंशज कहा जाता है। नागभट्ट प्रथम जो थे अरबों को हराने वाला पहला शासक था, इसे म्लेच्छों का विनाशक कहते हैं। और दंतिदुर्ग के समय में ये प्रतिहारी का कार्य किया था, जब हिरण्य गर्भदान नामक यज्ञ किया गया था। अगला है वत्सराज। देखिए वत्सराज जो है प्रतिहारों के वास्तविक संस्थापक कहे जाते हैं। इसने धर्मपाल को हराया था, लेकिन ध्रुव धारा वर्ष से क्या हो गया? पराजित हो गया। और त्रिकोणात्मक संघर्ष की शुरुआत करने वाला यही शासक था जिसने सर्वप्रथम कन्नौज पर ऊपर आक्रमण किया था और इंदिरा युद्ध को अधीन किया था। तो ये वत्सराज से संबंधित पॉइंट था। नागभट्ट द्वितीय, इसने अपनी राजधानी उज्जैन से कन्नौज में स्थानांतरित की थी, लेकिन उसके पूर्व यह गोविंद तृतीय से पराजित हो गया था। लेकिन इसकी सबसे महत्वपूर्ण विजय थी धर्मपाल पर विजय।
और इसने गंगा में जल समाधि ले करके अपनी यह लीला समाप्त कर लिया था। इसके बाद इसका लड़का रामभद्र बैठता है, जिस पर देवपाल ने आक्रमण करके उसे पराजित किया और तीन वर्ष में शायद संभवतः वो मर गया। तो अगला प्रतापी शासक है मिहिर भोज, और ये मिहिर भोज क्या है? ये प्रतिहार वंश का सबसे शक्तिशाली राजा है। इसकी राजधानी है महोदय नगर, जिसको कन्नौज के नाम से जाना जाता है। कन्नौज की एक नाम नाम है गांधीनगर भी है, ठीक है ना। इसने देवपाल को पराजित किया और अपने पिता की पराजय का बदला लिया था। इसके समय का महत्वपूर्ण लेख है ग्वालियर प्रशस्ति लेख, जिसमें मिहिर भोज की उपलब्धियों का वर्णन है। इसकी उपाधि है प्रभास और आदिवराह। ध्यान रखिएगा, इसने आदिवराह प्रकार के स्वर्ण सिक्के निर्गत किए थे। सुलेमान, और देखिए इसके पिता जो थे वो सौर धर्मावलंबी थे, इसीलिए तो इसके नाम, अपने बेटे का नाम मिहिर रखे थे, ठीक है। लेकिन ये वैष्णव धर्मावलंबी लग रहा है। सुलेमान जो कि इसके समकालीन है, ये मिहिर भोज को जुज्र कहता है और अरबों यानी मुसलमानों का घोर सत, इस्लाम का घोर शत्रु कहता है और कहता है ये सर्वश्रेष्ठ अश्वसेना वाला शासक था। इसके पिता रामभद्र थे जो कि सौर धर्म को मानने वाले थे। इसने तीर्थ यात्रा हेतु अपने राज्य का त्याग कर दिया और इसने क्या किया, यह प्रतिहारों में क्या सबसे प्रतापी शासक था और कहते हैं कि इसके समकालीन अमोघ वर्ष था, उसके उससे उसने क्या किया, मालवा को भी विजित किया था, लेकिन बाद में ध्रुव द्वितीय के द्वारा उसे वह राज्य गंवाना पड़ गया। अब देखिए अगर हम बात करें अगला क्वेश्चन जो है महेंद्रपाल से बनेगा। महेंद्रपाल प्रथम, जिसका एक नाम निर्भय राज और रघुकुल तिलक भी कहा जाता है। इसी का दरबारी कवि था राजशेखर, जो कि पिछले वाले वीडियो में मैंने बताया था। कर्पूर मंजरी यशस तिलक चंपू विद्यशाल भंजिका। अल मसूदी इसे बौर कहता है और राष्ट्रकूटों को बल्हर कहता है। तो मुर्ज मुल जुल क्या है, जहाब, मुर्जुल जहाब जो इसकी रचना है। और सामंत कौन थे? चंदेल, चौहान, कलचुरी, कछवाहा और गुर्जर जो थे वो सभी इनके सामंत थे। राज्यपाल का एक नाम आता है। राज्यपाल कौन है? ये महमूद गजनवी ने जब इसके ऊपर आक्रमण किया तो कन्नौज राज छोड़कर भाग गया। बाद में चंदेल शासक विद्याधर के द्वारा इसकी हत्या कर दी गई, जो कि ये चंदेल कभी इसके सामंत थे। बाद में क्या है, ये चंदेलों के के एक तरह से संरक्षण में शासन कर रहे, करने लगे ये लोग। और अब बात करेंगे हम पालों की। तो पाल वंश की स्थापना का श्रेय गोपाल को जाता है और ये जनता के द्वारा नियुक्त हुआ। कहते हैं मत्स्य न्याय को ख़त्म करने के लिए इसकी, इसे राजा चुना गया था। इसके पिता का नाम दैत विष्णु है और राजधानी थी कर्ण सुवर्ण। ध्यान रखिएगा, पालों की राजधानी कर्ण सुवर्ण थी। और ध्यान रखिएगा मत्स्य न्याय क्या है? मत्स्य न्याय ये होता है जहाँ पर बड़े लोग, जैसे बड़ी मछली छोटी मछली को निगल जाती है, ठीक है ना। तो उसी प्रकार से जब जहाँ पर शक्तिशाली लोग होते हैं तो वो कमज़ोर लोगों का क्या करते हैं, शोषण करते हैं। तो यही प्रक्रिया क्या कहलाती है, राजनीति शास्त्र में मत्स्य न्याय कही जाती है। दूसरा संस्थापक है महिपाल प्रथम। अच्छा, पाल वंश का दूसरा संस्थापक महिपाल प्रथम। इन लोगों का धर्म क्या है, ये लोग बौद्ध धर्मावलंबी थे। इनकी उपाधि अधिकांश शासकों की परम सौगत है। गोपाल ने ओदंतपुरी विहार की स्थापना की थी, ध्यान रखिएगा आप लोग, एग्जाम में पूछेगा तो बता दीजिएगा। धर्मपाल, देखिए धर्मपाल 770 ईस्वी में बैठा है गद्दी पर, 810 इसकी उपाधि है परम सौगत, परमेश्वर, विक्रमशील, है ना। त्रिपक्षीय संघर्ष की शुरुआत जब हो रही थी तो भी यही शासक था पालों का। और त्रिपक्षीय जो संघर्ष हुआ है वो पाल प्रतिहार और राष्ट्रकूटों के बीच में हुआ था, ठीक है ना। लेख क्या है इनका है खालिमपुर ताम्रपत्र लेख है। सोढल ने अपने ग्रंथ उदय सुंदरी कथा में से उत्तरापथ का स्वामी कहा है। इसका अधीनस्थ कन्नौज शासक था चक्रायुध। इसने विक्रमशिला विश्वविद्यालय और सोमपुर बिहार की स्थापना किया। इसके समय में बौद्ध लेखक हरिभद्र को उसने संरक्षण दिया था, ठीक है। और ये विक्रमशिला विश्वविद्यालय जो था वह वज्रयान या तंत्रपीठ के रूप में ज़्यादा जाना जाता है। और अगर बात करें अगले राजवंश के बारे में वन लाइनर के रूप में, चौहान वंश, जिसको चाहमान भी कहते हैं, शाकंभरी के चहमान, नड्डुल के चहमान, ये लोग अलग शासक हैं। लेकिन शाकंभरी के चहमान की स्थापना वासुदेव ने किया था। इसकी राजधानी अहिछत्रपुर थी, बाद में अजमेर हुई। इसका सर्वाधिक शक्तिशाली राजा था कौन? विग्रह राज चतुर्थ, जिसको विसलदेव के नाम से जाने जाते हैं। इसने तोमरों पर विजय हासिल की थी, दिल्ली विजय किया था। तो ये भी आप ध्यान रखिएगा, आगे जब हम वन लाइनर की तैयारी कराएंगे तो उससे आपको पता चल जाएगा। और विसलदेव को कवि बांधव की उपाधि मिली थी। इसने विसल सर का निर्माण किया था, हरिकेली नाटक का रचयिता था। और अजय राज जो कि अजमेर की स्थापना किया है। और पृथ्वीराज तृतीय जो है यह बहुत ही प्रसिद्ध शासक था। इसका दरबारी था चंद्रबरदाई, जिसने पृथ्वीराज रासो की रचना किया था। और पृथ्वीराज तृतीय और मोहम्मद गोरी के बीच में युद्ध हुआ था, तराइन का युद्ध। तो पहला हुआ था ग्यारह सौ इक्यानवे, जिसमें पृथ्वीराज तृतीय की विजय हुई। लेकिन द्वितीय तराइन के युद्ध में ग्यारह सौ जो बानवे में हुआ उसमें हार हुआ था, पराजित हो गया। अब अगर बात करें विग्रहराज चतुर्थ के समय में दरबारी थे सोमदेव। सोमदेव की रचना है ललित विग्रहराज। सोमेश्वर का क्या है आपका, कीर्ति कौमुदी है। अब देखिए गहड़वाल वंश की बात करें तो इसके संस्थापक हैं चंद्रदेव। एक हज़ार तिरासी ईस्वी में इसकी स्थापना हुई थी बच्चों। चंद्रदेव को गाधीपुराधीप की उपाधि मिली थी। इसके एक अन्य शासक हैं मदनपाल। अगला शासक गोविंद चंद के बारे में बात करें, ये सबसे ज़्यादा शक्तिशाली राजा था, ठीक है ना। और 1114 से लेकर 1155 के बीच में शासन किया। इसकी उपाधि थी अश्वपति, नरपति, गजपति, राजत्रयाधिपति। तो ये अगर इस तरह का क्वेश्चन पूछेगा तो आप बता दीजिएगा। अगला शासक है जयचंद्र। जयचंद्र क्या है? 1170 से एक हज़ार एक सौ चौरानवे। यह अंतिम शासक माना जाता है क्योंकि चंदावर के युद्ध में मोहम्मद गोरी से इसकी पराजय हो गई। इसकी राजधानी थी काशी और कन्नौज। और देखो गोविंद चंद्र के समय में इनके दरबारी थे लक्ष्मीधर, जो कि राजनीति शास्त्र पर पुस्तक कृत्य कल्पतरु के रचयिता माने जाते हैं। तो ध्यान रखिएगा इस बात को बच्चों। अब देखिए परमार वंश की बात करें तो परमार वंश की स्थापना उपेंद्र कृष्णराज ने किया, लेकिन वास्तविक संस्थापक सीयक द्वितीय को माना जाता है। 945 ईस्वी इनका स्थापना वर्ष है। इसके एक अन्य शासक हैं वागपति मुंज। इसने तैलप द्वितीय को छह बार युद्ध में पराजित किया और इसने मुंजपुर नगर और मुंज सरोवर का निर्माण किया था और इनकी राजधानी थी धारा नगरी। देखिए अगला शासक हैं सिंधुराज, जिनको कुमार नारायण और शाहशांक नामक इनका क्या है, आ, इनकी उपाधि है। इनके दरबारी थे पद्मगुप्त, जिन्होंने नव शशांक चरित लिखा था। पद्मगुप्त परिमल। भोज के बारे में बात करें तो सर्वाधिक शक्तिशाली राजा यही था परमारों में। इसने सरस्वती मंदिर का निर्माण कराया। इसने सम, समरांगण सूत्रधार, श्रृंगार प्रकाश, सरस्वती कंठाभरण, श्रृंगार मंजरी, युक्ति कल्प तरु, शब्दानुशासन। देखो रचना सुन लो, समरांगण सूत्रधार, श्रृंगार प्रकाश, सरस्वती कंठाभरण, श्रृंगार मंजरी, युक्त कल्प तरु, शब्दानुशासन की रचना किया था। अब देखिए इसके बाद कुछ समय के बाद उदयादित्य शासन करता है। इसके समय का एक लेख है उदयपुर प्रशस्ति लेख, जिसमें परमारों का आ, सब कुछ क्या है, प्रशस्ति या पूर्व के राजाओं का वर्णन मिलता है। और इसकी राजधानी थी इसके समय में उदयपुर। चंदेल वंश के बारे में अगर हम बात करें तो चंदेलों की स्थापना संस्थापक कौन है? नन्नुक है। इनकी राजधानी खजुराहो थी, बाद में महोबा और बाद में कालिंजर बनी। और इसके वंश कुल कौन सा है? चंद्रात्रेय ऋषि का माना जाता है। तो ये चंद्रकुल के थे, चंद्रवंशी संस। इसके वास्तविक संस्थापक कौन है? हर्ष था, जिसने प्रतिहारों से अपने आप को स्वतंत्र घोषित करा लिया था। इसका सबसे प्रतापी शासक था धंग, जिसने 950 से 1102 ईस्वी के बीच में शासन किया। इसने प्रयाग में जल समाधि ले लिया था। विद्याधर 1019 से एक हज़ार उनतीस, दस साल तक शासन किया है। इसके समय में महमूद गजनवी का असफल आक्रमण हुआ था है।
और इसने महमूद गजनवी से संधि किया, मित्रता स्थापित किया और कहते हैं प्रतिहार शासक राजपाल की इसने हत्या किया था। अगला एक अन्य शासक है परमर्दि देव, परमल को नाम से है, यह अंतिम महान शासक था। इसी के समय के थे आल्हा उदल, जो आप लोग मैहर के सतना मंदिर, सतना के मैहर देवी का मंदिर देखे हैं तो आल्हा का नाम सुने होंगे। इसका नाम था दशार्णधिपति, तो ये भी आप लोग जानिएगा। चलिए बच्चों आगे हम बात करेंगे नेक्स्ट कलचुरी राजवंश की। तो इसकी राजधानी थी डाहल और त्रिपुरी, जिसको कहते हैं। संस्थापक कोकल प्रथम 945 ईस्वी में शासन। गांगेय देव विक्रमादित्य 1019 से 1041। देखिए विद्याधर राजा भोज के यह समकालीन है, ठीक है ना, तो ये जानिएगा आप लोग। विद्याधर ये भोज, उधर आप ल, ये, ये लोगों का नाम सुने होंगे, ठीक है। तो प्रयाग में इसने सौ रानियों के साथ प्राणोत्सर्ग किया और लक्ष्मी प्रकार के स्वर्ण सिक्के जारी करने वाला पहला राज राजपूत काल का शासक कौन है? गांगेय देव। लक्ष्मीकर्ण 1041 से 1070, देखिए इसने भोज को पराजित किया था। इसकी उपाधि थी त्रिकलिंगाधिपति। इसने कर्णावती नगर और कर्णमेरू नामक शैव मंदिर का निर्माण किया था। अब हम सोलंकी यानी चौलुक्य राजवंश की बात करें, इसकी राजधानी थी अनहिलवाड़। इसकी स्थापना मूल राज प्रथम ने किया था 941 ईस्वी में बच्चों। हेमचंद्र, इन्होंने द्वाश्रय महाकाव्य लिखा। भीमदेव प्रथम ये सबसे शक्तिशाली राजा था। इसी के समय में महमूद गजनवी का आक्रमण हुआ था बच्चों। और भीम के सामंत विमल ने आबू पर्वत पर दिलवाड़ा का जैन मंदिर का निर्माण करवाया था। और भीमदेव प्रथम ने सोमनाथ मंदिर का जीर्णोद्धार किया, जो कि सोम भी क्या है, महमूद गजनवी के द्वारा ध्वस्त कर दिया गया था 1027 में। जय सिंह सिद्धराज, इसकी उपाधि थी अवंतीनाथ की। इसने मस्जिद निर्माण के लिए दान किया था। तो इसे एक धर्म सहिष्णु शासक कहते हैं, जो मुसलमानों के प्रति भी क्या किया है, उदार रवैया रखा था। कुमारपाल, इसका दरबारी था कौन? दरबारी था जय सिंह सूरी। कौन था बच्चों? जय सिंह सूरी। तो जय सिंह सूरी की रचना है कुमार भूपाल चरित। और भीमदेव द्वितीय जो है अंतिम शासक है। इसी समय में आ, पर इसका लड़ाई होती है पृथ्वीराज तृतीय से, मोहम्मद गोरी से, तो ये भीमदत्त द्वितीय हैं। तो ये आपको मुझे लगता है कि ये सब समझ में आया। और और आगे देखते हैं, आगे इसको और हल कराएंगे। दे अब देखिए ये थोड़ा सा कहीं पे मिस हो गया था क्या शायद, पालों के बारे में। देखिए, देवपाल जो है, जिसका समय 810 से 850 है, इसने अपनी राजधानी कर्ण सुवर्ण से मुंगेर में स्थापित किया, मुदगागिरी में। ये पाल वंश का सर्वाधिक प्रतापी शासक था। प्रतिहारों पर इसने विजय हासिल की थी, रामभद्र की मृत्यु हो जाती है, लेकिन बाद में मिहिर भोज से पराजित होता है। इसके समय में शैलेंद्र वंशी शासक बालपुत्र देव के कहने पर इसने नालंदा को पाँच ग्राम दान किए थे। यह बौद्ध धर्म का पुनर्स्थापना करने वाला कहा गया है। इसका वर्णन जो है तारानाथ करता है कंग्यूर तंग्यूर में। बादल अभिलेख नारायण पाल का है, इसमें देवपालों, देवपाल को हूण का हूण, हूणों का विजेता कहा गया है। महिपाल प्रथम, ये द्वितीय संस्थापक कहते हैं इसको। इसी के समय में राजेंद्र प्रथम ने पालों पर आक्रमण किया था और बाद में गंगा नदी का पानी लेकर के गंगई कोंड चोलपुरम नामक नगर की स्थापना किया और गंगई कोंड की उपाधि धारण किया। रामपाल कौन है बेटा? ये संध्याकर नंदी के दरबारी हैं रामचरित, और मदन पाल अंतिम शासक हैं पालों के। देखिए अग्निकुंड का सिद्धांत क्या है। देखिए वशिष्ठ ऋषि के द्वारा माउंट आबू पर्वत पर एक यज्ञ किया गया जिसमें से चार वीर पैदा हुए, प्रतिहार, चौलुक्य, सोलंकी, जिसको कहते हैं चालुक्य, परमार और चाहमान। तो ये चार थे। ये स्रोत कहाँ है? चंद्र बरदाई द्वारा लिखा गया पृथ्वीराज रासो। और कल्हण की राजतरंगिणी में अगर बात करें तो इसमें 36 राजपूत जातियों का उल्लेख मिलता है। तो ये सारी बातें आप लोगों को जाननी चाहिए और भी पॉइंट हैं जिसको आपको जानना चाहिए। तो बच्चों हम अब हल कराएंगे उन प्रश्नों को जहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए हम यहाँ बोलते जा रहे हैं, उसको आप लोग देखते चलिएगा। प्रतिहार वंश का प्रथम राजा कौन था बच्चों? नागभट्ट प्रथम, ठीक है। पाल वंश का संस्थापक कौन है? गोपाल। खजुराहो किस प्राचीन राजवंश, प्राचीन वंश की राजधानी थी? चंदेलों की। गांगेयदेव किस राजवंश से संबंधित था? कलचुरी, त्रिपुरी के जो कलचुरी थे उनके, ठीक है ना। जैनक भट्ट द्वारा लिखित एक पुस्तक का नाम पृथ्वीराज विजय, ठीक है ना, जैनक भट्ट का रचना है। अब हम बात करेंगे अगला, कृतकल्पतरु के रचनाकार कौन है? लक्ष्मीधर, गोविंद धर, गोविंद चंद के समकालीन थे। अवंती वर्मन किस वंश से संबंधित था? तो वो था उत्पल राजवंश। बच्चों ध्यान रखिएगा। समरांगण सूत्रधार किसकी रचना है? भोज परमार की, न कि मिहिर भोज लिख देना, भोज परमार। ग्यारह सौ इक्यानवे में हुए तराइन के युद्ध का विजेता कौन था? पृथ्वीराज तृतीय, ध्यान रखिएगा ये पॉइंट। तो ये चीज़ें आप लोग जान गए। फिर अगला क्वेश्चन देखते हैं।
वाकपति किसकी उपाधि थी बच्चों? तो ये वाकपति किसकी उपाधि थी? मुंज की, ठीक है ना, परमार शासक। तराइन का युद्ध किनके बीच में लड़ा गया? पृथ्वीराज चौहान तृतीय प्लस मोहम्मद गोरी के बीच में, ये ध्यान रखिएगा आप लोग। कलचुरी संवत का संस्थापक कौन था? ईश्वर सेन। इसने करीब 248 ईस्वी के आसपास कलचुरी संवत की स्थापना किया। इसी से बड़ा क्वेश्चन पूछा है भाई, देखा हूँ। खजुराहो का निर्माता कौन थे? चंदेल शासक, ध्यान रखिएगा, चंदेल शासक। अगला देखिएगा, जैनक भट्ट द्वारा लिखित एक पुस्तक का नाम बताइए। पृथ्वीराज विजय, ठीक है ना, अभी बताए थे। कृत्य कल्पतरु कौन रचनाकार हैं? लक्ष्मीधर। देखिए अभी फिर पूछा था, फिर पूछा है। गांगेयदेव किस राजवंश से हैं? त्रिपुरी के कलचुरी राजवंश से संबंधित हैं, ध्यान रखिएगा। गहड़वाल वंश का प्रथम राजा कौन था? ये थे चंद्रदेव, यही न थे इनके, तो चंद्रदेव लिख लीजिएगा आप लोग। हमने पूरा क्वेश्चन करवा दिया है। पृथ्वीराज रासो के लेखक का नाम बताइए। चंद्रवरदाई, ठीक है ना। परमार वंश के दो शासक का नाम बताइए। एक तो है एक तो सीयक द्वितीय लिख सकते हो, सीयक द्वितीय, एक लिख लो भोज परमार, परमार, ये दो राजा हो जाएंगे। इसके अलावा वाक्पति मुंज या नवशाशांक या सिंधुराज का भी नाम लिख सकते हो। तो दो ही पूछा है तो दो ही से मतलब आपका है। अब देखिए पृथ्वीराज विजय के लेखक कौन है? जैनक भट्ट, हमने अभी बताया आपको, जैनक भट्ट। विद्याधर के बारे में आप क्या जानते हैं? तो विद्याधर एक चंदेल शासक था जिसने महमूद गजनवी के आक्रमण का सफल प्रतिरोध किया था, यानी महमूद गजनवी के, के आ, आ, को क्या किया था? आ, को विजयी नहीं होने दिया, यानी उसका आक्रमण को सफल नहीं होने दिया था। तो यह तत्कालीन समय का बहुत ही शक्तिशाली राजा था। संयोगिता कौन थी? पृथ्वीराज तृतीय की पत्नी और जयचंद्र की पुत्री थी, ठीक है ना। तो संयुक्ता दो क्वेश्चन बन सकता है, ऐसे बना सकते हो। गढ़वाल वंशी शासक जयचंद्र की पुत्री और पृथ्वीराज तृतीय की पत्नी थी, ठीक है। अग्निकुंड की उत्पत्ति किससे संबंधित है? पृथ्वी अग्निकुंड की उत्पत्ति संबंधी है राजपूत, ठीक है ना, राजपूत राजपूतों के अग्नि, अग्निवंश के, अग्निवंशीय, या ये लिख सकते हो कि अग्निवंशी राजपूतों के उत्पत्ति संबंधित है, जिसमें प्रतिहार, परमार, चौलुक्य और चाहमानों की उत्पत्ति का वर्णन मिलता है। ठीक है, प्रतिहार वंश का प्रथम राजा कौन था बच्चों? प्रतिहार वंश का पहला राजा था नागभट्ट प्रथम, मैंने पढ़ा दिया है अभी, नागभट्ट प्रथम। खजुराहो किस वंश, प्राचीन वंश की राजधानी थी? चंदेलों की। तराइन का युद्ध का विजेता कौन था? पृथ्वीराज प्रथम। ठीक है, चंदेल वंश के किन्हीं दो शासकों का नाम लिखिए, तो सीधे नाम लिखिएगा हर्ष और यशोवर्मन भी लिख सकते हो और विद्याधर भी लिख सकते हो या परमर्दिदेव, किसी का भी नाम लिख दो। पाल वंश का संस्थापक कौन है बच्चों? गोपाल। तो ये आप लोग देख लीजिएगा। किस, पूछा है क्वेश्चन, किस परमार नरेश को कविराज के नाम से जाना जाता है? तो वो कौन है? भोज। ठीक है ना। गांगेदेव किस वंश से संबंधित है? त्रिपुरी के कलचुरी। रट जाएंगे लगता है आप लोग। चंदेल राजवंश का संस्थापक कौन है? नन्नुक। ठीक है। किस प्रतिहार राजा को आदिवराह के नाम से जाना जाता है? मिहिर भोज। ठीक है, मिहिर भोज। परमार वंश का संस्थापक कौन है? उपेंद्र कृष्णराज। ध्यान रखिएगा, उपेंद्र कृष्णराज। अभी आप लोगों को पढ़ाए हैं सबके बारे में। कन्नौज के मौखरियों का अंतिम शासक कौन था बेटा? ग्रहवर्मन। ध्यान रखिएगा। उस नगर का नाम लिखिए जिस जहां पर त्रिकोणात्मक संघर्ष हुआ, जिसके लिए हुआ, कौन? कन्नौज के लिए हुआ था। प्रबोध चंद्रोदय किसने लिखा है? कृष्ण मिश्र ने लिखा है बच्चों। कृष्ण मिश्र ने क्या लिखा है? प्रमोद चंद्रोदय। कलचुरी संवत का संस्थापक कौन है? ईश्वर सेन। अभी आपको बताए थे पिछले वाले, अभी कुछ देर पहले। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। राज तरंगिणी के लेखक का नाम बताइए। कल्याण, आठ तरंगों में लिखा है। पृथ्वीराज रासो के लेखक कौन है? चंद्रबरदाई। ठीक है। धर्मपाल का उत्तराधिकारी था देवपाल। चंदेलों की राजधानी का नाम लिखिए। खजुराहो, महोबा। ठीक है ना। प्रतिहार वंश का संस्थापक कौन था? नागभट्ट प्रथम। दिद्दा कौन थी? दिद्दा कौन थी? यशस्कर वंश की, यशस्कर वंश की महिला शासिका या कश्मीर की पहली महिला शासिका थी। रामभद्र कौन था? प्रतिहार मिहिर भोज का पिता, है ना, प्रतिहार वंशी मिहिर भोज का पिता। किस राजवंश ने तोमरों को उन्मूलित करके बारहवीं शताब्दी में दिल्ली पर अधिकार कर लिया? तो वो कौन थे? वो थे आपके चाहमानों ने, या जिसको आप लोग चौहान भी कहते हो, ठीक है ना। तो विग्रहराज चतुर्थ ने पराजित किया था, आपको भी पता होगा। कलचुरी संवत के संस्थापक कौन है? ईश्वर सेन, ध्यान रखिएगा, दो सौ अड़तालीस ईस्वी में स्थापित हुआ था। विशुद्धानंद पाठक द्वारा लिखी एक पुस्तक का नाम बताइए। उत्तर भारत का राजनीतिक इतिहास या दक्षिण भारत का राजनीतिक इतिहास? ठीक है बच्चों, अब देखिए अगला क्वेश्चन है, युक्ति कल्पतरु पुस्तक के रचनाकार कौन है? तो हैं भोज। सम्रांगण सूत्रधार भोज, शब्दानुशासन भोज, ठीक है ना, ये सब आप रटे रहिएगा। कन्नौज के लिए त्रिकोणात्मक संघर्ष में कौन से तीन राजवंश सम्मिलित हुए थे? तो तीन राजवंश कौन थे बच्चों? वो थे आपके प्रतिहार, पाल और राष्ट्रकूट, ये तीन लोग शामिल थे। रामपाल चरित्र के रचनाकार कौन है? संध्याकर नंदी, ठीक है ना। उद्भांडपुर किस राजवंश की राजधानी थी? पंजाब के शाही राजवंश के, पंजाब के शाही राजवंश। प्रबंध चिंतामणि के लेखक कौन है? मेरुतुंग, ठीक है, मेरुतुंग हैं, ठीक है बच्चों। सूर्य कौन थे? सूर्य कौन थे? ये अवंती वर्मन के, कश्मीर के शासक अवंती वर्मन के समय के अभियंता थे, जिन्होंने सिंचाई के लिए नहरों का निर्माण किया था। मत्स्य न्याय, मत्स्य न्याय वह है जहाँ पर बड़े लोगों के द्वारा कमजोर लोगों का शोषण किया जाता हो तो उसे कहते हैं मत्स्य न्याय कहते हैं। कर्पूर मंजरी के लेखक कौन है? हमने अभी पिछले ही वीडियो में बताया था, कौन थे? राजशेखर, इस वीडियो में भी बताया हूँ। गुजरात के चालुक्यों का संस्थापक कौन है बच्चों? तो वो है मूलराज प्रथम, मूलराज प्रथम। तो ये जो पॉइंट बताते जा रहे हैं इसको देख लीजिएगा आप लोग। अब देखिए अग्निकुंड से किसकी उत्पत्ति संबंधित है? तो वो कौन कौन से लोग हैं बच्चों? आपको पता होगा, प्रतिहार, परमार, चौ-, चौलुक्य, चाहमान या चौहान, ये चारों की उत्पत्ति संबंधित है, ठीक है ना। अग्निवंशी लोग हैं ये लोग। तो प्रतिहार वंश का प्रथम राजा कौन था बच्चों? प्रतिहार वंश का पहला राजा था नागभट्ट प्रथम, बार बार वही पूछ रहा है। पाल वंश का संस्थापक गोपाल, खजुराहो चंदेल, गांगेदेव त्रिपुरी के कलचुरी, जैनक भट्ट द्वारा रचित पृथ्वीराज विजय, ठीक है ना। कृत्य कल्पतरु के लेखक लक्ष्मीधर, सम्रांगण सूत्रधार के लेखक कौन है बच्चों? ये अवंती वर्मन किस राजवंश से हैं? उत्पल।
तराइन युद्ध का विजेता कौन है? तराइन युद्ध का विजेता है पृथ्वीराज तृतीय, ठीक है ना। समरांगण सूत्रधार किसकी रचना है? भोज परमार, ठीक है ना, लक्ष्मीधर। ये सब आप नोट कर लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा, इन्हीं में से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ये सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी और आप लोग अच्छे से तैयारी करो बच्चों, ठीक है। और ये सबके लिए इम्पोर्टेंट है और हमने दे दिया है, सब कुछ बता दिया है। Thank you.